हाय एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे बिल्कुल restaurant जैसा crispy paneer chilli, जो सिर्फ कुछ ही मिनटों में तैयार हो जाएगा। तो चलिए शुरू करें। हम लेंगे आधा कप मैदा, वन फोर्थ कप चावल का आटा, दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार लेंगे, एक टीस्पून सोया सॉस। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा पानी डाल के एक थिक बैटर तैयार कर लेंगे। मैंने चावल का आटा यहाँ इसलिए इस्तेमाल किया है ताकि हमारा Paneer Chilli बहुत ही crispy बने और इसकी वजह से Paneer Chilli लंबे समय तक crispy भी रहेगा। तो ये देखिए हमारा बैटर बनके तैयार है। हमें इस कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। मैंने यहाँ डेढ़ सौ ग्राम जितना paneer लिया है, जिसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था। अब इसे मैं अच्छे से बैटर में मिक्स कर लूँगी ताकि paneer को बैटर अच्छे से कोट कर ले। अब मैं यहाँ पे मीडियम आंच पे paneer को आधे से एक मिनट के लिए फ्राई करूँगी। ये हमारा फर्स्ट फ्राई है, हमें इसे और एक बार भी फ्राई करना है। तो जब पहली बार हम फ्राई करेंगे तो इसे मीडियम आंच पे फ्राई करेंगे। सारे paneer को मीडियम आंच पे अच्छे से फ्राई कर लीजिए। बीच में इसे पलटते रहना ताकि दोनों तरफ से अच्छे से कुक हो जाए। Hotel में भी जब हम जाते हैं तब वहाँ पे भी इसी तरीके से फर्स्ट फ्राई करके रखा हुआ होता है paneer, और जैसे ही हम ऑर्डर करते हैं वो सेकंड टाइम फ्राई करके सॉस में मिक्स करके हमें सर्व करते हैं। इसी वजह से वहाँ खाना जल्दी भी बनता है और paneer उनका crispy भी होता है क्योंकि वो दूसरी बार फ्राई करते हैं उसको। तो लीजिए हमारे सारे paneer के क्यूब्स एक बार फ्राई करके तैयार हो चुके हैं। अब हम दूसरी बार फ्राई करने की तैयारी करेंगे, जिसके लिए मैं सारे paneer क्यूब्स को वापस बैटर में डाल रही हूँ। अब हम इन्हें अच्छे से बैटर में मिक्स कर लेंगे और सेकंड फ्राई के लिए डाल देंगे। दूसरी बार जब हम फ्राई करेंगे तो हमें गैस की फ्लेम हाई रखनी है। इस बार हमें हाई फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि बाहर से कलर भी अच्छा आए और एकदम crispy बन जाए। देखिए कितने crispy और अच्छे लग रहे हैं हमारे paneer.
तो दोनों तरफ से ये कुक हो चुका है। दूसरी बार भी हमें आधे से एक मिनट के लिए ही फ्राई करना है। अब हम इसे निकाल लेंगे और कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल लिया है मैंने और हाई हीट पे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन डाली है महीन कटी हुई, एक प्याज डाला है कटा हुआ और एक शिमला मिर्च कटी हुई। हमें हाई फ्लेम पे ही स्टर फ्राई करना है इस वेजिटेबल्स को, क्योंकि हमें इन्हें पूरा कुक नहीं करना है, थोड़ा क्रंची ही रखना है। नमक यहाँ मैंने स्वाद अनुसार लिया है। अब मैं यहाँ पे वन teaspoon green chilli sauce डाल रही हूँ, वन टीस्पून सोया सॉस डाला है। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आपको डार्क कलर चाहिए। एक टीस्पून केचप डाला है, एक टीस्पून रेड चिली सॉस और एक टेबलस्पून शेज़वान चटनी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे एक टीस्पून विनेगर भी डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेरे पास डार्क सोया सॉस था इसलिए मैंने कम डाला है। अगर आपका सोया सॉस डार्क नहीं है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें एकदम बाहर जैसा कलर चाहिए तो सोया सॉस ज़्यादा डालना होगा। अब paneer को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये तैयार है। आप चाहें तो ऊपर से स्प्रिंग अनियंस काट के डाल सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल Hotel जैसा crispy paneer chilli बनके तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये recipe. उम्मीद करती हूँ आपको ये recipe पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली recipe में।